हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे NIOS के बारे में, यानी कि National Institute of Open Schooling. तो ये जो है ये नेशनल लेवल पे है, ऑब्वियस सी बात है, और ओपन लर्निंग सिस्टम के अंडर आता है ये। तो ओपन education का एक सबसे जो प्रोमिनेंट फायदा है, बेनिफिट है, वो क्या है कि इसमें कोई एज जो है वो रेस्ट्रिक्शन की तरह नहीं होता, एज फैक्टर का कोई फर्क नहीं पड़ता education पे। 1989 में जो है इसको एस्टेब्लिश किया गया था एक ऑटोनोमस बॉडी की तरह, और इसको पहले नेशनल ओपन स्कूल के नाम से भी जानते हैं। तो अगर कोई नेशनल ओपन स्कूल बोले that means वो NIOS के बारे में ही बात कर रहे हैं। और ये किसके अंडर एस्टेब्लिश हुआ? Ministry of Education, Government of India. अब ये जो भी सर्टिफिकेट्स प्रोवाइड करता है, जैसे सीबीएसई है वो ट्वेल्थ तक के सर्टिफिकेट्स प्रोवाइड करता है, तो वैसे ही वो जो सर्टिफिकेट कोई भी इंस्टीट्यूशन जब प्रोवाइड करता है तो उसके लिए उनको रिकग्निशन मिलती है कि आप जो है ये वाला सर्टिफिकेट तक जो है आप प्रोवाइड कर सकते हो स्टूडेंट को। तो according to Association of Indian Universities ये जो है senior secondary certificate examination, senior secondary यानी कि ट्वेल्थ, तो ये ट्वेल्थ तक के लिए जो है सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट दे सकता है और एग्जाम जो है वो ले सकता है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया है कि एक गैजेटेड नोटिफिकेशन निकाला, उस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो NIOS है उसको अथॉरिटी मिलती है क्या करने की, एग्जामिन करने की और एग्जाम लेके सर्टिफाई करने की लर्नर्स को जो इसके साथ रजिस्टर्ड है। क्योंकि आप जब भी किसी यूनिवर्सिटी में या किसी इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन होता है वहां पे, तो जो भी इसके अंडर रजिस्टर्ड होंगे लर्नर्स या स्टूडेंट्स, वो जो है उनको एग्जाम लेगा और जो है उनको सर्टिफिकेट देगा, सर्टिफाई करेगा। लेकिन ये कहाँ तक होता है? Up to pre degree level. अब डिग्री कहाँ से शुरू होती है? बैचलर्स डिग्री, जो कि कहाँ से होती है? आफ्टर ट्वेल्थ, यानी कि ये ट्वेल्थ तक के लिए जो है आपको सर्टिफिकेशन देगा, जो हमने यहाँ भी बात की। अब ट्वेल्थ तक के लिए सर्टिफिकेशन में एकेडमिक कोर्सेज भी हो सकते हैं, टेक्निकल कोर्सेज और वोकेशनल कोर्सेज भी हो सकते हैं। तो ये तीनों टाइप के कोर्सेज में जो है सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है। फिर ये काम क्या करता है? तो ये जनरल और एकेडमिक कोर्सेज के साथ साथ जो कि सीनियर और सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल पे होंगे, प्लस वोकेशनल और life enrichment community oriented courses भी जो है इसके अंडर होते हैं। तो आप कोई वोकेशनल कोर्स भी कर सकते हैं ओपन से यहाँ पे, प्लस कोई लाइफ एनरिचमेंट का अगर आपको कोई एग्जाम, मतलब आपको सिर्फ सीखने के नज़रिए से अगर पढ़ना है तो भी यहाँ पे कोर्सेज अवेलेबल हैं। दूसरा जो है एलिमेंट्री लेवल के कोर्सेज की भी इसमें बात की गई है। एलिमेंट्री education हम एट्थ तक की education यानी कि चौदह साल की उम्र तक जो education होती है उसकी बात करते हैं। तो एलिमेंट्री लेवल के जो कोर्सेज हैं, मान लीजिए कि आपको अडल्ट एजु, क्योंकि जब एडल्ट education की बात करते हैं तो वहां पे क्लासेस लगती हैं, लेकिन इसमें क्लासेस नहीं लगेंगी, आपके एग्जाम्स होंगे, ओपन स्कूलिंग है ये।
तो इसमें एलिमेंट्री लेवल के कोर्सेज भी जो है ये किसके उसके अंडर करते हैं, OBE programme है इनका, जिसका नाम क्या है, ओपन बेसिक education. तो ओपन बेसिक education प्रोग्राम के अंडर जो है ये एलिमेंट्री लेवल के कोर्सेज को भी सर्टिफाई करते हैं। तो इनका काम जो है वो बेसिकली सर्टिफिकेशन का है, एग्जामिन करने का है, लेकिन ये प्री डिग्री लेवल तक होंगे, बस इतना हमें ध्यान रखना जरूरी है। और इसके बारे में हमें इतनी ही फैक्चुअल प्लस ये क्या काम करते हैं वो इन्फॉर्मेशन हमें होनी चाहिए। So this was all about NIOS। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए InculcateLearning को। Thank you so much for watching.